जय हिंद दोस्तों, welcome back to our channel, welcome back to Jobteria. I hope so कि आप लोग फिट एंड फाइन होंगे। एक बार फिर आप सभी को Jobteria परिवार में बहुत बहुत वेलकम करते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं आप सभी के जो है समक्ष फिर से जो है परीक्षा सहायक आचार्य की जो अपडेट अभी की रिसेंट की अपडेट जो निकल के आ रही है उसके रिगार्डिंग बात करेंगे। अभी एक जो है बहुत बड़ी अपडेट निकाली गई है दोस्तों, जो है यहाँ पे एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट जारी हुआ है और एक बहुत बड़ी जो है न्यूज़ यहाँ पे जो है निकल के आ रही है परीक्षा को लेकर। तो इस पे इस वीडियो में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ जो है सीटेट वर्सेस जेटेट केस में किसकी जीत होगी इस पे भी जो है गहरी बात करेंगे और ऑथेंटिक वे में डिस्कस करेंगे कि ये किन की और जो है ये केस जो है फेवर में जा सकती है, कौन इस केस में जो है जीत किन किन के जो है हाथ आएगी, इस पे बात करेंगे। साथ ही साथ परीक्षा जल्द होगी क्या, इस पे चर्चा रहेगी और इस समय आपको क्या करना चाहिए इस पे भी बात करेंगे। तो इन सभी तमाम पॉइंट को इस वीडियो में आपको जानने और समझने को मिलेगा, तो बिल्कुल वीडियो को अंत तक वॉच कीजिएगा। और चैनल पर दोस्तों अगर फर्स्ट टाइम जुड़े हैं, चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं दोस्तों, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि कोई भी अपडेट आए तो आपको मिस ना हो, आप तक नोटिफिकेशन के थ्रू पहुंच सके। तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए, सबसे पहली बात है ये है कि आपकी जो फर्स्ट हियरिंग रखी गई थी दोस्तों, उसमें क्या कुछ अपडेट था वो आपको मैंने पहले ही वीडियो में बता चुका हूँ, लेकिन मैं यहाँ पे बता दूँ कि आपकी हियरिंग जो अब नेक्स्ट होनी है वो आपका फोर वीक के बाद होनी है, यानी चार सप्ताह का समय दिया गया है सीटेट वाले को और जो है झारखंड सरकार को जो है यहाँ पे चार सप्ताह का समय दिया गया है, मिला है नेक्स्ट हियरिंग के लिए। अब आपका नेक्स्ट हियरिंग चार सप्ताह बाद होगी। फर्स्ट हियरिंग में जेटेड वालों ने जो यहाँ पे सबसे पहले क्वेश्चन किया था और उसमें उन्होंने ये कहा था कि सीटेड वाले जो हैं सहायक आचार्य भर्ती में, प्राइमरी प्राथमिक सहायक आचार्य भर्ती में झारखंड के एलिजिबल नहीं है, क्योंकि जो है उन्हें क्षेत्रीय भाषा नहीं आती है, तो वो कैसे प्राथमिक जो है विद्यालय में शिक्षण कर पाएंगे, तो उन्हें जो है इस बहाली से बाहर किया जाए और सीटेट में जितने भी आवेदन किए हुए हैं कैंडिडेट, उनकी जो है आवेदन जो है यथाशीघ्र जो है यहाँ पे रद्द किया जाए और जल्द से जल्द जो है इस बहाली प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जाए। इसकी मांग उन्होंने जेटेड वालों ने सबसे पहले ये क्वेश्चन किया था। उसी के डिफेंस में जो है यहाँ पे सीटेड वाले जो वकील थे और झारखंड सरकार के जो वकील थे, इन्होंने अपनी राय रखी कि हाई कोर्ट से हम लोग यहाँ पे जो है केस को जीत के आ रहे हैं। सीटेड वाले हाई कोर्ट हाई कोर्ट ने सीटेड वाले को एलिजिबल माना है और उसी के तहत जो है ये बहाली जो है जितने भी आवेदन सीटेड वालों ने किए हैं उन्हीं के आदेश पर की गई है और उन्होंने सारी चीज़ों को वहाँ पे एक्सप्लेन नहीं कर पाए क्योंकि फर्स्ट हियरिंग का जो है टाइम ज़्यादा समय तक नहीं चला था। तो अब नेक्स्ट हियरिंग जो होगी इसमें सीटेट वाले पूरे ऑथेंटिक वे में पूरी प्रिपेयर, अभी अभी का अगर अपडेट सुनेंगे तो पूरी तरह से प्रिपेयर कर लिए हैं, सारे डॉक्यूमेंट्स, सारे वैलिड पॉइंट को उन्होंने तैयार कर रखा है। अब आपका जो है चार सप्ताह बाद जो आपकी हियरिंग होनी है उसमें होपफुली आपका जो है पूरी तरीके से जजमेंट फाइनल हो जाएगा। और अभी का अगर रिसेंट का अगर अपडेट आपको मैं दिखाता हूँ जो अभी क्या निकल के आई है, यहाँ पे आप देख पाएंगे दोस्तों, रिसेंट का अपडेट है कि राज्य में तीन से चार माह में तीस हज़ार पदों पर होगी नियुक्तियां, मुख्यमंत्री। यहाँ पे मुख्यमंत्री जो माननीय मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन जी है वर्तमान में, तो इनके द्वारा जो है चौबीस सौ चौवन अभ्यर्थियों को जो है नियुक्ति पत्र सौंपा गया था सात जो है मार्च को। तो उसी भी उसी जो है उसी स्टेज में उन्होंने ये स्टेटमेंट जारी किया है कि तीन चार माह के अंदर जो है तीस हज़ार पदों की नियुक्तियां पूर्ण कर ली जाएगी। तो ये एक बहुत बड़ा अपडेट है दोस्तों। यहाँ पे इन्होंने कहा है कि तीन चार माह के अंदर ही सारी प्रक्रिया कंप्लीट कर ली जाएगी, यानी तीस हज़ार पदों की नियुक्ति जो है यहाँ पे संपन्न हो जाएगी। तो इसमें इसमें आपका बहुप्रतिष्ठित आपका जो है बहाली अगर देखा जाए तो आपका यहाँ पे सहायक आचार्य की है और झारखंड पुलिस की है दोस्तों। तो इन दोनों बहाली की बात करें तो हम मुख्यतः अगर टीचर सहायक आचार्य की बात करें तो अगर यहाँ पे हियरिंग अगर आपकी जो है मार्च के बाद ही अब होनी है तो आपका जो है यहाँ पे उस समय उस दिन अगर अच्छे से वैलिड पॉइंट को सीटेड वाले और झारखंड सरकार के वकील अगर अच्छे से रख पाते हैं तो यहाँ पे फाइनल जजमेंट आ जाएगा, जिसमें जो है क्लियर हो जाएगा। उसके बाद आपका जो है यहाँ पे डेट शीट आपका निकल जाएगा, परीक्षा तिथि घोषित कर दी जाएगी। तो इस स्टेटमेंट के अगर देखेंगे अकॉर्डिंगली देखेंगे तो आपकी परीक्षा बहुत जल्द कंडक्ट होगी और यकीन मान के चलें ये गवर्नमेंट ही इस बहाली को संपूर्ण करेगी। उस तहत अगर आपको देखेंगे तो आपको इस समय क्या करना चाहिए दोस्तों, तो जस्ट आपको प्रिपरेशन आंख मूंद के करना चाहिए, क्योंकि अभी आप देखे हैं पीजीटी का भी जो भी जो है नियुक्ति पत्र जो है चार विषयों का सौंपा गया है, तो उन लोगों का भी बहुत ज़्यादा स्ट्रगल रहा है, उन लोग भी बहुत ज़्यादा जो है संघर्षरत रहे हैं और फाइनली उनको जो है यहाँ पे नियुक्ति पत्र मिला है। तो नियुक्ति पत्र हमेशा जो है बहुत जो है खुशी देती है दोस्तों, बहुत ही हैप्पीनेस लेके आती है आपको और आपके परिवार वालों के लिए जो है ये एक बहुत बड़ा मोमेंट होता है नियुक्ति पत्र। तो ये दिन आपके आपके लाइफ में भी आनी है दोस्तों और ये आएगी ही, भले ये अभी समय लग रही है, देरी लग रही है, लेकिन इस समय का अच्छे से यूटिलाइजेशन कीजिए, अच्छे से प्रिपरेशन रखिए और कोई भी लूप होल नहीं छोड़िए। कहीं भी कुछ भी आपका अभी कमज़ोर पक्ष है तो उसको अभी स्ट्रॉन्ग करने के टाइम है। मल्टीपल जो है आपको यहाँ पे टेस्ट और प्रैक्टिस सेट अभी यूज़ कर लेने चाहिए, क्योंकि ये बहाली अगर आप देखेंगे।
तो कहीं ना कहीं पहले से कंपटीशन अभी बढ़ा हुआ रहेगा और इसके लिए आपको अगर इस बहाली में एक सीट पक्की करनी है तो आपको सीरियसली जो है आपको डेडिकेटेड वे में रेगुलर बेसिस पर प्रिपरेशन को करनी होगी। तो यही आज की अपडेट थी दोस्तों, और तो I hope so कि वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, पॉजिटिव लगी होगी। तो चैनल पर अगर जुड़े हैं फर्स्ट टाइम दोस्तों, सब्सक्राइब करके चैनल को ज़रूर जो है लाइक कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। मिलते हैं इसी तरह की ताज़ा तरीन अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, thanks for watching.